20 दिसंबर 1704 की कपकपाती हुई रात गुरु गोबिंद सिंह जी अपने पूरे परिवार और लगभग 100 फॉलोअर्स के साथ आनंदपुर साहिब से निकले। रास्ते में मुगल सेना ने उन पर हमला कर दिया। इस लड़ाई में गुरु साहिब के दो बड़े बेटे साहिबजादे अजीत सिंह और झंझर सिंह को वीर गति प्राप्त हुई। गुरु साहिब वहां से बच निकले। पूरी टुकड़ी से बिछड़ चुकी गुरु साहिब की माँ माता गुजरी कौर और उनके दो छोटे बेटे साहिबजादे जोरावर सिंह और फतेह सिंह वहां से बच निकले, पर कुछ समय बाद ही उन्हें भी बंदी बना लिया गया। दोनों साहिबजादों को टॉर्चर किया जाने लगा। उन दोनों को माता गुजरी के साथ ठंडे बुर्ज यानी कूलिंग टावर में कैद कर लिया गया। दिसंबर की हड्डियां जमाने वाली ठंड में ठंडी हवाएं जब बुर्ज में इकट्ठा होती थी तो उन तीनों के हाथ पैर सुन्न पड़ जाते थे। गुरु गोबिंद सिंह के दोनों साहिबजादों की कोर्ट में पेशी हुई और उन्हें दो ऑप्शंस दिए गए, या तो वो इस्लाम कबूल कर लें या फिर अपनी जान दे दें। लेकिन उन दोनों ने खुशी खुशी अपनी जान देना मंजूर किया। अगले ही दिन केवल 8 साल और 6 साल के दोनों नन्हे साहिबजादों को भी बेरहमी से दीवार में चुनवा दिया। उनकी सांसें बंद होने से पहले ही वो दीवार टूटकर गिर गई, पर उनकी जान बख्शने की बजाय दोनों बेहोश साहिबजादों के गले काट दिए गए। ये सारी हैवानियत, ये सारा दबाव, ये सारी क्रूरता, इस सब के पीछे सिर्फ एक नाम था, मुही अल दिन मोहम्मद उर्फ Aurangzeb. Aurangzeb भारत के इतिहास का एक ऐसा नाम है जिसने मुगल भारत के नक्शे को पूरा बदल कर रख दिया था। एक ऐसा शख्स जिसने निर्दयता की हर हद को पार कर दिया था। इस वीडियो में हम Aurangzeb से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जानेंगे जो आज तक हमसे छुपाई गई हैं। हमारी हिस्ट्री के सबसे डिबेटेड मुगल रूलर और इंडिया के विलन का असली चेहरा जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। Aurangzeb का जन्म 1618 में गुजरात के दाहोद में हुआ था। Aurangzeb शाहजहां और मुमताज़ महल का तीसरा बेटा और जहांगीर का पोता था। उसके तीन भाई थे, दारा शिकोह, शाह शुजा और मुराद बख्श। Aurangzeb एक जालिम बादशाह तो बना ही, पर ऑलरेडी एक जालिम बेटा और भाई भी था। शाहजहां अपने बड़े बेटे दारा शिकोह को हमेशा अपने बाकी बेटों से ऊपर रखता था, जिसकी वजह से Aurangzeb दारा शिकोह को बिल्कुल पसंद नहीं करता था। 1657 की बात है जब शाहजहां की तबीयत अचानक खराब होने लग गई। अब अपनी मौत को करीब आते देख शाहजहां ने अपनी गद्दी अपने सबसे पसंदीदा बेटे को सौंपने का फैसला कर लिया। पर यह फैसला बाकी भाई Aurangzeb, शाह शुजा और मुराद बख्श को बिल्कुल मंजूर नहीं था। राज्य को हड़पने के लिए Aurangzeb ने अपने ही दोनों भाइयों के खिलाफ चाल चली। पहले उसने मुराद के साथ मिलकर दारा शिकोह को सामूगढ़ की लड़ाई में हराया।
दारा शिकोह किसी तरह वहां से भाग गया। कई और लड़ाइयों के बाद दारा शिकोह के एक जनरल ने उसे धोखा देकर बंदी बना लिया और औरंगज़ेब के हवाले कर दिया। औरंगज़ेब ने दारा शिकोह को उसके बेटे सुलेमान शिकोह को जेल में डाल दिया। दारा शिकोह को हराने के बाद औरंगज़ेब ने मुराद को भी ग्वालियर के फोर्ट में कैद कर लिया और शाह शुजा भी बर्मा में मारा गया था। अब औरंगज़ेब का रास्ता साफ हो चुका था। उसने अपने पिता शाहजहां को भी आगरा फोर्ट में कैद कर दिया और खुद को मुगल सल्तनत का बादशाह डिक्लेयर कर दिया। राज में आने के एक साल के अंदर ही उसने अपने एक भाई को बेरहम मौत दे दी। फटे पुराने कपड़े पहनाकर एक हाथी से बांधकर दारा शिकोह को घसीटते हुए पूरी दिल्ली में घुमाया। प्रजा ने अपने राजकुमार के साथ ऐसा अन्याय होता देखा तो बहुत गुस्से में आ गई और सैनिकों पर पत्थर बरसाने लगी। प्रजा में दारा शिकोह के लिए सहानुभूति देखकर औरंगज़ेब इनसिक्योर हो गया और उसने दारा शिकोह का सर कलम करने का फैसला किया। दारा शिकोह के कटे हुए सर पर 3 बार तलवार चलाकर उसे खून से लथपथ कर दिया और आदेश दिया कि ये सर शाहजहां के सामने ले जाया जाए। अपने प्रिय बेटे का कटा हुआ सर देखकर शाहजहां के पैरों तले ज़मीन खिसक गई। कुछ सालों बाद 1661 में उसने मुराद को भी सजाए मौत दे दी और अपने पिता शाहजहां को आगरा फोर्ट में कैद करने के बाद उसने वहां की वाटर सप्लाई बंद कर दी। उसके पिता उसके आगे गिड़गिड़ाए कि वो प्यास से नहीं मरना चाहते, पर औरंगज़ेब ने उन्हें वैसा ही तड़पते हुए मरने के लिए छोड़ दिया। 8 साल की कैद के बाद 1666 में शाहजहां ने आगरा फोर्ट में ही दम तोड़ दिया। औरंगज़ेब के परिवार ने उसके कारण जो कुछ भी सहा, ये सब तो सिर्फ शुरुआत थी। अपने रूलिंग टेन्योर में औरंगज़ेब ने कुछ ऐसे डिसीजंस लिए जो सुनकर आज भी सारी दुनिया का दिल दहल जाता है। औरंगज़ेब की ब्रूटैलिटी का सबसे पहला उदाहरण थे सिखों के नौवें गुरु, गुरु तेग बहादुर जी। सत्ता में आने के बाद औरंगज़ेब ने कश्मीरी पंडितों पर इस्लाम कबूल करने का दबाव बनाना शुरू कर दिया। गुरु तेग बहादुर जी उनकी मदद करने के लिए आगे आए। उन्होंने पंडितों को औरंगज़ेब से ये कहने को कहा कि अगर गुरु साहिब इस्लाम धर्म कबूल कर लेंगे तो वो लोग भी अपना धर्म बदलने के लिए तैयार हो जाएंगे। ये बात जब औरंगज़ेब के कानों तक पहुंची तो उसने गुरु साहिब को मिलने के लिए दिल्ली बुलाया। गुरु साहिब अपने 3 फॉलोअर्स के साथ दिल्ली के लिए निकले, लेकिन वो दिल्ली पहुंचते उससे पहले ही मुगल सैनिकों ने उन्हें बंदी बना लिया और सिरहिंद की जेल में डाल दिया। औरंगज़ेब ने गुरु साहिब को 2 ऑप्शंस दिए, या तो वो भरे दरबार में चमत्कार करके दिखाएं और ये साबित करें कि वो सचमुच भगवान के कितने करीब हैं, या फिर इस्लाम कबूल कर लें। लेकिन गुरु साहिब अपनी बात पर अड़े रहे।
जब लाख कोशिशों और टॉर्चर के बाद भी Aurangzeb को अपना काम बनता नज़र नहीं आया तो उसने गुरु साहिब के सामने ही उनके तीनों साथियों को टॉर्चर करके मार डाला। एक के शरीर के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए, दूसरे को उबलते हुए पानी के बर्तन में फेंक दिया और तीसरे को जिंदा जला दिया गया। लेकिन इसके बाद भी गुरु साहिब ने इस्लाम कबूल करने से साफ इनकार कर दिया, जिसके बाद चांदनी चौक के भरे बाजार में सबके सामने गुरु साहिब का सर कलम कर दिया गया। Aurangzeb की ब्रूटैलिटीज़ यहीं पर ख़त्म नहीं हुई। उसका अगला निशाना थे छत्रपति संभाजी महाराज, छत्रपति शिवाजी महाराज के बड़े बेटे। 23 साल की उम्र में अपने पिता को खो देने के बाद संभाजी राजे ने पूरे राज्य की जिम्मेदारी अकेले संभाली। एक दिन Aurangzeb ने संभाजी महाराज को धोखे से बंदी बना लिया और उनके सामने तीन शर्तें रखी। पहली कि वो Aurangzeb को अपना बादशाह मान ले, दूसरी कि मराठा एम्पायर का सारा खजाना मुगलों को दे दिया जाए और तीसरी कि संभाजी महाराज इस्लाम धर्म कबूल कर लें। लेकिन वीर संभाजी महाराज ने किसी कीमत पर इन तीनों शर्तों को मानने से इनकार कर दिया। और फिर Aurangzeb ने कुछ ऐसा किया जिसने पूरे मराठा साम्राज्य को एक गहरी चोट दे दी। उन्हें ऊंट पर उल्टा लटका दिया गया और पूरे राज्य में घुमाया गया। रास्ते में उन पर पत्थर फेंके गए और तो और लोगों को उन पर यूरिनेट करने के लिए भी कहा गया। इस ह्यूमिलिएशन के बाद भी Aurangzeb का मन नहीं भरा तो उसने उन्हें जेल में डाल दिया। संभाजी महाराज 40 दिनों तक Aurangzeb की कैद में रहे। 40 दिनों तक हर दिन उन्हें भयानक से भयानक तरीकों से टॉर्चर किया गया। हर रोज़ पूछा गया कि क्या उन्हें शर्तें कबूल हैं, लेकिन संभाजी राजे टस से मस नहीं हुए। बेरहमी से उनका एक एक नाखून जड़ से उखाड़ा गया, उनकी आंखों में लाल मिर्ची डाली गई, अलग अलग औजारों से उनकी खाल को छीला गया और फिर लोहे के सरियों से लाल होने तक गर्म करके उनकी आंखों में डालकर उन्हें अंधा कर दिया गया। उनकी उंगलियां काट दी गई, उनके हाथ पैर तोड़ दिए गए, उनकी ज़ुबान काट दी गई और फिर उनके शरीर के टुकड़े टुकड़े करके नदी में फेंक दिया गया। आज ये सब सुनकर भी रोंगटे खड़े हो जाते हैं। लेकिन ये सब करते समय Aurangzeb ज़रा भी नहीं कतराया। मुगल डायनेस्टी के पहले बादशाह बाबर ने नॉन मुस्लिम कम्युनिटीज़ पर जिज़िया टैक्स नाम का एक टैक्स लगाया था, जिसे बाद में अकबर ने हटा दिया था। लेकिन Aurangzeb को ये मंजूर नहीं था। उसने इस टैक्स को फिर से शुरू कर दिया और ये आदेश दिया कि टैक्स इकट्ठा करते समय नॉन मुस्लिम्स को कुरान के वर्स बोलने होंगे, जो कि उन्हें ये जताता था कि वो इन्फीरियर हैं। कई सारे लोगों को इस्लाम में ज़बरदस्ती कन्वर्ट करवाया।
सिर्फ लोग ही नहीं, Aurangzeb ने हिंदू मंदिरों पर भी हमला किया। उसने वाराणसी के विश्वेश्वर मंदिर को तोड़कर ज्ञानवापी मस्जिद बनवाया। Aurangzeb के शासन में कई सारे मंदिरों को लूटा गया, वहाँ की मूर्तियों को तोड़ा गया और चुराया गया। यही नहीं, 1645 में Aurangzeb ने गुजरात के चिंतामणि पार्श्वनाथ जैन टेम्पल के अंदर एक गाय को मार दिया और फिर सारी मूर्तियों की नाक काट दी। Aurangzeb ने और ना जाने कितने मंदिर और गुरुद्वारे तोड़ने का फरमान दिया था। कई मंदिरों को तोड़कर उनकी जगह मस्जिद बना दी गई। Aurangzeb ने मुस्लिम्स के लिए भी कोई कम मुश्किलें खड़ी नहीं की थी। जो मुस्लिम्स इस्लाम को कट्टरता से फॉलो नहीं करते थे या फिर मुस्लिम धारणाओं के हिसाब से नहीं रहते थे, वो उन्हें भी सज़ा देता था। वो अपने ही लोगों के लिए एक अच्छा बादशाह नहीं बन पाया। अच्छा इंसान बनना तो बहुत दूर की बात थी। मुगलों ने भारत पर लगभग 300 साल तक राज किया और दुख की बात तो ये है कि भारत के लोगों के साथ इतने जुल्म करने के बाद आज भी हमारा इतिहास उनके पॉइंट ऑफ व्यू से सिखाया और समझाया जाता है। Aurangzeb की इमेज को आज भी कई लोग ये कहकर वाइट वॉश करते हैं कि वो एक बेहतरीन बादशाह था और उसने अपने टेन्योर में बहुत अच्छे काम किए और बहुत सारी बुरी प्रथाओं का खात्मा किया। ये एक आधा अधूरा सच है। पूरा सच तो ये है कि मुग़ल राजाओं और उनके इतिहास की कहानियाँ हमें हमेशा एक ही साइड से पढ़ाई गई हैं, लेकिन सच्चाई क्या है ये हमें कभी बताया ही नहीं गया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना। इस सीरीज़ में आप और किस इंडियन विलन के बारे में जानना चाहते हैं, let us know. हम आपके लिए इस चैनल पर ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव और ट्रूथफुल वीडियोस लाते रहेंगे। So make sure to subscribe to the channel. Till then, spread kindness.